जी वो एक बच्चा लड़का आया है यंग्स्टर है वो उसका किसी के साथ कोई कॉविट पेशेंट था उसके साथ कॉंटेक्ट था वहाँ पे तो उसको थोड़ा गले में खराश और फीवर करके वो डर के ट्रेन में पास लेके यहां आया है जैसे हमें सूचना मिली हमने अ उसके थोड़ा माइल्ड फीवर है और गले में उसके खराश हो रही है थोड़ी खांसी है तो उसको ट्रीटमेंट स्टार्ट कर दी गई है और आज उसकी टेस्टिंग भी हो जाएगी और शाम को रिपोर्ट आजेगे उसके कोविट-19 में अभी हमारे पास 64 केसी टोटल असमें 27 कैसी है थांटी सेवन हमारे क्यूर हो गए हैं और उसमें हमने दो माइग्रेंट है जो दिली में करवा करे आये थे उनको भी हम यहां पे और रखा है उनको कोविट केसेंटर में 14 दिन के लिए और एक टीन हमारे होम कॉरेंटाइन पी हैं, कोविड पेशेंट जो हैं, जिनके को मॉर्बिरिटी थी और एक हमारे 75 यर्स के थे, एक लेडी थी, बच्ची थी छुटी, 9 साल की, उसको रखा हुआ है, और एक हमारी लेडी है, जिसका छे मीने का बच्चा है, जो कल पॉस्टिव है, उसको भी हम होम कॉरेंटाइन किया है, उनका अलग कमरा डिफाइन किया गया है, एक बात्रूम अलग से किया गया है, और यह जो हमारे केसिज हैं, इनको 14 दिन के लिए हम रखेंगे और उसके बड़ टेस्ट किया जाएगा, क्योंकि हमारी जो कॉंटेक्ट ट्रेसिंग हुई है, वो पुलिस के थ्रू भी और हमारे आशा वर्कर और हेल्थ वर्कर के थ्रू भी हमने जितनी कॉंटेक्ट ट्रेसिंग हमारे पास हा रही है, हम चाहते हैं कि उनको टाइमली उनकी टेस्टिंग हो जाए, ताकि जो भी पॉस्टिव केस है, वो आगे कॉमुनिटी स की सेंप्लिंग करेंगे, और अभी तक हमने 4870 सेंपल हो गए हैं हमारे, और 204 की जो है रिपोर्ट आज शाम को आ जाएगगा.